दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं कच्चे आम की बहुत ही आसान सी रेसिपी, जिसे बनाकर आप साल भर रख सकते हैं। ये ना तो आम पापड़ है और ना ही अचार, बहुत ही लाजवाब सी रेसिपी है। और इन दोनों रेसिपीज़ के लिए मैंने एक किलो कच्चा आम लिया है। इस रेसिपी के लिए आम पल्प वाले लीजिएगा। तो सबसे पहले पीलर की हेल्प से इनके छिलके निकाल लेंगे। तो देखिए, सभी आमों को हमने पील कर लिया है। अब एक कच्चा आम लीजिए और गुठली छोड़कर दोनों किनारों से कट कर लीजिए। अगर बिना गुठली वाला आम है तो उसको बीच से काट लीजिएगा। अब आम के दोनों किनारों से पतला पतला काट कर निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से। अब आम के बीच से कट लगाएंगे और इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। इस तरह से आम के चौकोर चौकोर पीसेज होंगे। आप चाहें तो इन आमों को पतला पतला लंबा लंबा भी काट कर ले सकते हैं। गुठली के किनारे के हिस्से से भी हम इस तरह से टुकड़े काट लेंगे। और ये जो गुठली है इनको हम फेंकेंगे नहीं, इनका इस्तेमाल हम दूसरी रेसिपी में करेंगे। तो सारे आमों को हमने इस तरह से चौकोर पीसेज में काट लिया है और जो किनारे का हिस्सा है ना, उनको हमने एक तरफ रख लिया है। इधर हमने एक बड़े बर्तन में दो गिलास पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। पानी गर्म हो गया है तो हम इसमें आम के पीसेस डाल देंगे और साथ में हम इसमें डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच काला नमक। इससे आम जल्दी गल जाएंगे और आम के टुकड़ों में नमक का टेस्ट आ जाएगा। और जैसे ही पानी में उबाल आ जाए हम दो मिनट तक और पकाएंगे और उसके बाद हम आम को छन्नी से छान लेंगे। और देखिए, आम के टुकड़ों को हमें ज़्यादा नहीं उबालना है, इतना उबालना है जिससे आम के टुकड़े खड़े खड़े रहें, मैसी ना हो। इस पानी को फेंकिएगा मत, इनका इस्तेमाल आम पन्ना बनाने में कर सकते हैं। आम के टुकड़ों को हमने बाउल में निकाल लिया है। अब इसमें चीनी डाल देंगे। लगभग ये आधा किलो आम है तो इसमें हम 400 ग्राम चीनी डाल रहे हैं। अब चीनी को अच्छे से मिला लेंगे। इनको हम इस तरह से टॉस कर ले रहे हैं। चम्मच से मिलाने पर आम के टुकड़े टूट जाएंगे। आम के टुकड़े गर्म हैं तो चीनी जल्दी घुल जाएगी। तो हम इनको ढककर आधे घंटे के लिए रख देते हैं। आधे घंटे बाद देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है और टुकड़े एकदम जूसी हो गए हैं। तो इनको हम छन्नी से छान लेंगे। चाशनी बाउल में आ जाए तो थोड़ी देर इनको झटक लीजिएगा इस तरह से। अब एक दूध वाली जाली या इस तरह की जाली वाली बर्तन ले लीजिए, उसमें इन आम के टुकड़ों को डाल दीजिए। आधे आम के टुकड़ों को मैंने बर्तन में फैला लिया है और चींटियां ना लगे इसके लिए बड़े बर्तन में पानी भरकर बीच में एक कटोरी रख ली है। अब इसे हम धूप में रख देंगे छः से सात घंटे के लिए। और थोड़े आम को देंगे हम चटपटा फ्लेवर, तो इसके लिए हम इसमें डाल रहे हैं आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर। इनको बढ़िया से मिक्स कर लेंगे।
इनको भी हम धूप में रख देते हैं। बिना धूप के इन्हें रात भर पंखे के नीचे भी सुखा कर ले सकते हैं। अब ये जो चाशनी बची है, इनका इस्तेमाल हम दूसरी रेसिपी में करेंगे। तो देखिए, ये कुछ किनारे के हिस्से बचे थे और ये जो गुठली है ना, इनके पल्प को भी हम निकाल लेंगे। इससे आम के गुद्दे वेस्ट नहीं होंगे और बहुत ही शानदार सी रेसिपी बनकर तैयार हो जाएगी। अब इनको हम डाल देंगे मिक्सर जार में और इसमें हम डालेंगे पाँच छः लहसुन की कलियाँ और दो सूखी लाल मिर्च। इनको हम तोड़कर डाल देते हैं जिससे ये आसानी से पिस जाएं। अब इनको दरदरा पीस लेंगे, देखिए इस तरह से। अब गैस पर कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम डाल रहे हैं एक चम्मच तेल। तेल गरम हो जाने पर आधा छोटा चम्मच कलौंजी डाल देंगे। आप चाहें तो इस टाइम पर जीरा, सौंफ, अजवाइन डाल सकते हैं, पर इसे हम बना रहे हैं बहुत कम मसालों से। तो इसमें हमने पिसे हुए आम डाल दिए हैं। अब इनको दो से तीन मिनट तक भून लीजिए जिससे लहसुन का कच्चा फ्लेवर निकल जाए। हल्का ट्रांसलूसेंट दिखने लगे तो इसमें चीनी वाला सिरप डाल दीजिए जिसमें हमने आम के टुकड़े भिगो कर रखे थे। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद इनको ढक कर तीन से चार मिनट तक पका लीजिए। गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा और बीच में एक से दो बार चला लीजिएगा जिससे ये जले नहीं। आम अच्छे से गल गए हैं तो इनको दो मिनट तक और पका लेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो हम इसमें डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच भुना जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच काला नमक। इतने मसालों से ही चटनी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो इस टाइम पर गरम मसाला पाउडर और लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं। तो देखिए अभी ये चटनी पतली लग रही है। इनको लंबे टाइम तक खाना हो तो थोड़ी देर इनको और पका लीजिएगा जिससे ये थोड़ी गाढ़ी हो जाए। और थोड़ी देर बाद ये देखिए जब आप पलटे से गिराएंगे तो ये टपक टपक कर गिरेगी। तो बस चटनी तैयार हो गई है। कलर के लिए हम इसमें एक चुटकी ऑरेंज फूड कलर डाल रहे हैं। इससे चटनी के टेस्ट में फ़र्क नहीं पड़ता है। आप चाहें तो इसके बिना भी बना सकते हैं। ये चटनी रोटी पराठे पूड़ी के साथ बहुत टेस्टी लगती है और इन्हें साल भर स्टोर करके रख सकते हैं। सात से आठ घंटे की धूप दिखाने के बाद ये देखिए आम की कैंडी भी बनकर तैयार हो गई है और इधर चटपटे मसाले वाले कैंडी भी। अब इस सादे वाले कैंडी में हम डाल रहे हैं थोड़ा सा चीनी का पाउडर। इनको बढ़िया से मिला लेंगे। आप चाहें तो इसमें चाट मसाला पाउडर और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, पर इनको मैंने बनाया है बिल्कुल सिंपल। इनको आप डब्बे में भरकर फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। बच्चे इन कैंडी को बहुत पसंद से खाते हैं। और ये लीजिए, ठंडा होने के बाद चटनी थोड़ी और गाढ़ी हो गई है।
ये खाने में बहुत ही लाजवाब लगते हैं। तो दोस्तों, बहुत कम सामान में ये तीनों चीज़ें बहुत आसानी से बन जाती है बिना किसी चीज़ के वेस्ट हुए। और तीनों रेसिपीज़ में से आपको कौन सी ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।